السلام علیکم आप देख रही हैं आल पाकिस्तान सेलाबरेटीज वीवर्ड आज की इस वीडियो में मैं बात करने जा रही हूँ ट्रामा तेरे इश्ख के नाम में अलतमश की मा का रोल अदा करने वाली सदाकारा के बारे में या अदाकारा असल में कौन हैं क्या करती हैं इनकी तीन तीन हसीन बेटियां फैमली आई की मुकमल डिटेल्स जानते हैं तो उससे पहले आप से चोटी सी गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल आल पाकिस्तान सलाब्रटीज पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि शोबिस से आने वाली तमाम अपडेट्स आपको बरवकत मिल सकें तो वीवर्स ड्रामा तेरे इश्क के नाम में अलतमश की मां सनोबर का रोल अदा करने वाली सदाकारा का असल नाम मुनज़ा आरिफ है और ये पाकिस्तान के शहर लाहोर से तालूग रखती है ये 18 मार्च 1968 को लाहोर में पैदा हुई और इस वकत इनकी उमर 55 यर्ज हो चुकी है ये खुबसूरस यदाकारा बहुत से ड्रामाज और मुवीज में काम कर चुकी है इनकी मुवीज की बात की जाए तो मुवी परदे में रहने दो हीर मांजा में नजर आ चुकी है ड्रामाज की बात करूँ तो ड्रामा हीरदा हीरो हम तुम महरबान तेरे बिना मैं नहीं और आधी गवाही में भी इनकी अदाकारी को बेहत पसंद किया गया अब बात करती चलूँ अगर मैं इनकी फैमली के बारे में तो इनके वालिद एक बुजसमैन जबकि इनकी वालिदा हाउस वाइफ है और इनकी बहने और भाई कोई भी शौबिस इंडास्री से तालुक नहीं रखता इसी तरह बात करती चलूं मैं इनके मारिटल स्रेटस की तो इनके हस्बेंट भी शोबिस से तालुक नहीं रखते लेकिन इन्हें काफी सपोर्ट करते हैं और ये हैं इनकी हसीन बेटियां इनकी तीन बेटियां हैं और इनकी बेटियां भी married हैं और काफी हद तक इनकी बेटियां इनके साथ काफी मुमासलत रखती हैं लेकिन इनकी बेटियों में से भी किसी ने शोबिस को जॉइन नहीं किया बात करते चले मुनज़ा आरिफ की तालीवी काबियत की तो इन्होंने बिये कर रखा है और उसके बाद ये पंजाबी मुवीज में भी काम करती रही बात करें इनकी फिजिकल अपेरेंस की तो इनकी हाइट पांच फूर तीन इंच इनका हेर आई कलर ब्राउन जबके इनकी कमप्लेक्शन फेर है इनका फेवरेट कलर ब्लाक इनकी फेवरेट डेस्टिनेशन पाकिस्तान इनकी होबी शॉप्मिंग करना और ट्रैवल करना है तो विवर्ट्स ये खुबसूरत अदाकारा मुनज़ा आरिफ आपको कैसी लगती है इनकी अदाकारी आपको कैसी लगती है कमेंट सक्षन में अपने कीमति राए का इजहार जरूर कीजएगा और विडियो यग पसंद आने की सूरत में विडियो को लाइक कीजएगा और मेरे चैनल आल पाकिस्तान सेलाब्रेटीस को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा तो मैं मिलूँगी किसी नए इंटरस्टिंग सी वीडियो के साथ बहुत जल्द अपना और अपने प्यारों का धेरों सा खिया रखियेगा अलानी के बान